Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता एक बार फिर से हाजिर हूँ मैं आपके सामने कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स लेके जो किचन में हमारी काफ़ी मदद करती हैं। ये टिप्स हमारे काम को तो आसान बनाती हैं, हमारे समय की बचत करती हैं, साथ ही जो काम हम करते हैं वो काफ़ी एफिशिएंटली हो जाता है। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और आपको पसंद भी आएगा। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज की टिप नंबर वन मेरी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। संतरे का सीज़न अब जाने ही वाला है। थोड़े बहुत संतरे जो आपके पास हैं उन्हें आप इस तरह से सेव करके रख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये संतरे की मैंने पील ली है। एक्चुअली ये कीनू की है, संतरे और कीनू में से कोई भी आप ले सकते हैं। उसके अंदर का जो वाइट पार्ट होता है उसको आप इस तरह से नाइफ़ की हेल्प से रगड़ कर निकाल लें, क्योंकि ये काफ़ी कड़वे टेस्ट का होता है। तो हम यहाँ पर बना रहे हैं orangepeelcandy. तो इसके लिए यहाँ पर ये छिलका उतारना काफ़ी ज़रूरी है। छिलका नहीं, एक्चुअली जो स्किन होती है अंदर से वाइट कलर की, इसको आप इजीली नाइफ़ की हेल्प से कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से जब एक बार ही आप ये कर लें तो बस ये सारी पील्स को आप लंबी लंबी स्ट्रिप्स में कट कर लें। यहाँ पर मैं स्ट्रिप्स में कट कर रही हूँ, आप किसी स्पेसिफिक शेप में भी कट कर सकते हैं, जैसे हार्ट शेप में, स्टार शेप में। अगर आपको किसी केक के ऊपर डेकोरेट करना है या किसी डिज़र्ट के ऊपर किसी स्पेसिफिक थीम पर अगर आप कर रहे हैं तो आप उस तरह से कर सकते हैं। मैं इन जनरल इस तरह से ही करती हूँ ताकि ये कैंडीज़ किसी भी चीज़ में आप मिक्स करें तो एक जो नेचुरल फ्लेवर होता है ऑरेंज का वो मिल जाता है। हम लोग केक में लेमन जिस्ट या फिर ऑरेंज जिस्ट भी यूज़ करते हैं जिससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। बट ये जो कैंडी बनती है इनका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और ये डेकोरेशन के काम भी आती है। orangepeelcandy बनाने का जो प्रोसेस है वो तीन से चार स्टेप में होता है। पहला स्टेप तो हम कंप्लीट कर चुके हैं। सेकंड स्टेप में मैंने यहाँ पे पानी लिया है पैन में और उसे बॉईल होने दिया है। उसके बाद उसमें ये पील डाल दी थी और लगभग दो मिनट मैंने इसे बॉईल किया है। बहुत सॉफ्ट आप नहीं कर दें क्योंकि अभी अगेन हमने इसको बॉईल करना है। एक बार जब ये बॉईल हो गया इसे छान लिया। इसके बाद अगेन मैंने इतना पानी डाला है इसमें कि ये डिप हो गई है। उसके बाद इसमें डाला है एक चुटकी बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने के बाद ये बॉईल आ गया है। उसके बाद फिर मैं इसको छान लूँगी। यहाँ पर अगेन मैंने दो मिनट के लिए इसे फिर से बॉईल किया था, तो दो मिनट, दो मिनट, चार मिनट हो गए। चार मिनट होने के बाद ये इस तरह का हो जाएगा। अब हमें प्रिपेयर करना है इसके लिए शुगर सिरप। तब तक मैं इसको छलनी में इसी तरह छोड़ दूँगी। तो शुगर सिरप बनाने के लिए जितनी क्वांटिटी आपके पास है ये पील की, उसके अकॉर्डिंग आप बनाएं। तो मैंने वन फोर्थ कप लिया यहाँ पे चीनी और उसमें वन फोर्थ कप ही वाटर ऐड करके थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डाला है ताकि वो थोड़ा सा टेम्पटिंग सी लगे। तो यहाँ पर क्योंकि जब हम बॉईल करते हैं तो कलर थोड़ा सा और डल भी हो जाता है, तो वो ना हो उसके लिए यहाँ पे कलर ऐड किया।
आप चाहें तो कलर स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें इसे दो तार की चाशनी जैसा बनाना है, यानी कि जब आप इसको हाथ के बीच में लें तो इसमें तार बनना शुरू होना चाहिए। बस इतना करने के बाद मैंने ये जो पील है इसमें ऐड कर दी है और गैस को कर दिया है बंद। अब हम इसी में इसको थोड़ी देर सोक होने देंगे ताकि जितना भी मिठास है वो इसमें एब्जॉर्ब हो जाए और ये जो लेयर है वो बहुत अच्छे से शुगर कोटेड हो जाए। तो उसमें जो लेमन का फ्लेवर है साथ में ये मिठास जो आ जाएगी उससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा हो जाता है। यहाँ पर थोड़ी देर इसी तरह रखने के बाद मैंने ली है एक प्लेट और प्लेट में इसको इस तरह से फैला दिया है ताकि हर कैंडी अच्छे से कवर हो जाए इस लिक्विड के साथ में। तो इस तरह से करके आप इसे ड्राई होने दें थोड़ी देर के लिए। मैंने इसे ओवरनाइट ही छोड़ दिया था। उसके बाद जो एक्सेस इसमें शुगर सिरप था वो मैंने हटा दिया और उसके बाद ऊपर से आप पाउडर शुगर डाल के इसको कोट करके रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने जस्ट हल्का सा ही शुगर कोट किया है इसके ऊपर और इसके बाद आप किसी भी एयर टाइट बॉक्स में इसको इस तरह से फिल करके फ्रिज में रख दें और जब भी आपको डेकोरेशन या फिर किसी चीज़ में इसे यूज़ करना है आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है, ऐसे भी खाने में लगती है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखें। नेक्स्ट टिप भी अगेन मेरी ऑरेंज पील को लेकर है। ऑरेंज पील बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिटिव होती है, इसके आप मास्क बना सकते हैं, क्लीनिंग में यूज़ कर सकते हैं। तो इसको एज it is आप ड्राई कर सकते हैं या फिर जिस तरह से मैंने बताया वाइट पार्ट निकाल के आप इसको ड्राई कर लें और जब ये अच्छे से ड्राई हो जाए फिर आप एक मिक्सर ग्राइंडर में लेकर इसको अच्छे से पाउडर बना लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना फाइन सा ये पाउडर बन रहा है। एक बार में जो नहीं बने उसको आप दोबारा से पीस लें या फिर नेक्स्ट डे के लिए फिर से उसे धूप दिखा दें और जब फाइन पाउडर आपको मिल जाए तो बस आप इसको स्टोर कर सकते हैं। इसमें आप थोड़ा सा बेसन लें और उसको एज अ फेस वॉश आप यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे बहुत ही अच्छा ग्लो चेहरे के ऊपर आता है। हल्की सी टर्मरिक इसमें डाली जा सकती है, तो मैं इस तरह से काफ़ी स्टोर करके रखती हूँ। जो ये मोटा मोटा ऊपर रह जाता है उसको मैं यूज़ करती हूँ एज अ क्लीनर। तो आप जब बर्तन धोएं तो लिक्विड में थोड़ा सा ये मिक्स करके रख दें तो बहुत ही अच्छे से बर्तन स्क्रब हो जाते हैं और जो स्टील के बर्तन स्पेशली होते हैं उनमें बहुत अच्छी चमक आ जाती है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखें। नेक्स्ट टिप में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कॉलीफ्लावर की एक बहुत ही अमेजिंग रेसिपी। एक्चुअली मेरे लिए भी न्यू थी, मैंने दो तीन बार ये ट्राई किया तो मुझे काफ़ी पसंद आई, तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये है कॉलीफ्लावर स्टेक। स्टेक कहा जाता है इसको, मैं स्पेलिंग यहाँ पे लिख दूँगी तो आप देख लीजिएगा। और ये बहुत सारे फ्लेवर में आप बना सकते हैं, तंदूरी फ्लेवर में। इसमें कॉलीफ्लावर को इस तरह से काटा जाता है कि ये एक फ्लावर की तरह लगे इस तरह से, और इसके ऊपर थोड़े से मसाले डाले जाते हैं। तंदूरी फ्लेवर है तो तंदूरी मसाला हल्का सा, अगर आप रिच फ्लेवर देना चाहते हैं तो हल्की सी कर्ड के साथ जैसे मैरिनेट करते हैं उस तरह से कर सकते हैं। मैं नॉर्मल यहाँ पर हल्दी, नमक, मिर्च और चाट मसाला डाल रही हूँ।
इस तरह से। और हल्का सा इसमें गार्लिक ऑयल था इस प्लेट में, तो उसी पर मैं इसको रब कर दे रही हूँ ताकि वो कोटिंग अच्छी सी हो जाए उसके ऊपर। उसके बाद मैंने इसको रख दिया था एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए। ये देखिए इस तरह से। और इसको आप बेक कर सकते हैं। मैंने एक बार बेक करके किया था तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आया था। और एक चीज़ और कहूँगी, इसके जो मैंने कट लगाए हैं वो थोड़े से आप थिक लगाएं ताकि जब आप इसे फ्राई करें या बेक करें तो ये टूटे नहीं। मैंने, मुझे लगा था मैं आज पैन में करने वाली थी तो मुझे लगा कि ये थोड़े से पतले रखूँगी तो ईजी हो जाएगा इनको फ्राई करना, लेकिन जैसे ही ये क्रिस्प होते हैं ना, जब ये भुन जाते हैं तो ये टूटने लगते हैं, तो उस तरह नहीं होना है। तो यहाँ पर ये पैन में मैंने तेल डाला थोड़ा सा और उसके बाद मैंने ये इस तरह से डाल दिए हैं जो मैंने मसाला लगा के रखे थे, ये कॉलीफ्लावर स्टेक इस तरह से। और जब ये दोनों तरफ से ब्राउनिंग इनमें आ जाए ना अच्छी सी, बस ये रेडी है हमारे सर्व करने के लिए। अब आप पूछेंगे ये कैसे सर्व किए जाएंगे। इनको आप किसी भी सूप के साथ, जो आप, ग्रेन्स का सैलड बनाते हैं ना, जैसे किनवा सैलड या फिर कोई भी जो मिलेट्स होते हैं, मिलेट सैलड के साथ आप सर्व कर सकते हैं। खिचड़ी के साथ बहुत अच्छा जाता है, तो मैं भी आज इनको खिचड़ी के साथ सर्व करने वाली हूँ। बहुत ही अमेजिंग लगता है as a side dish. Next time मैं आपके साथ शेयर करूँगी इसका बेक्ड वर्जन, काफ़ी अमेजिंग उसका टेस्ट भी आता है। वो थोड़ा माइल्ड रहता है, इसमें थोड़ा ऑयल ज़्यादा है, बट खिचड़ी के साथ ही बैलेंस हो जाता है। तो इस तरह से थी आज की ये किचन टिप्स। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होगी। आप इन्हें एक ट्राई ज़रूर दें। ये कैंडी अगर आप ट्राई करते हैं तो प्लीज़ मेरे साथ रिज़ल्ट भी शेयर कीजिएगा कि कैसी बनी। orangepeelpowder के भी बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आते हैं, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालती हूँ ना तो उसका नोटिफिकेशन आपको इमीडिएटली मिल जाता है और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करते। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.